हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल? बढ़िया। भाई हाल चाल बढ़िया ही होने चाहिए। मेरे हाल चाल भी एकदम फ़र्स्ट क्लास है, पहले से ज़्यादा बेहतर है। आप लोगों ने मेरे लिए इतनी अच्छी अच्छी दुआएँ की, मेरे को बहुत मिस किया, उसके लिए बहुत बहुत thank you इतना ज़्यादा प्यार और सपोर्ट देने के लिए। तो मैं पहले से भी ज़्यादा, कुछ तबीयत ठीक नहीं थी पिछले कुछ टाइम से, आप लोगों को पता था, लेकिन अभी बहुत ज़्यादा अच्छी हूँ, मस्त हूँ, स्वस्थ हूँ, पहले से भी ज़्यादा अच्छी हूँ। क्योंकि मैंने ना एक बात सीखी है अपनी लाइफ में, आप भी गौर कीजिएगा इस बात पर कि हम ना जिन लोगों के लिए मरने की सोचते हैं ना, हम जिन लोगों के लिए मरने की सोचते हैं उनको मरा हुआ समझ लीजिए, कसम से जी उठोगे, बहुत सुकून मिलता है यहाँ, करके देखिए, मैंने भी करके देखा है, सच में बहुत आराम मिल रहा है, बहुत सुकून महसूस हो रहा है, आप भी करके देखिए। खैर ये तो हो गई बेफालतू की बात है, अब करते हैं काम की बात है। आ, मैं फिर से आप लोगों के साथ एक नया रिएक्शन वीडियो लेकर आई हूँ सपना पर। पिछले कुछ टाइम से नहीं आ रहा था, उसके लिए सॉरी यार। अब कंटिन्यू मेरा वीडियो आएगा और उम्मीद करती हूँ आप पहला वाला प्यार और सपोर्ट मेरे को देंगे। तो मैं बात करती हूँ सपना पर। सपना का लास्ट वीडियो था आरू का एडमिशन, आरू का स्कूल मिल गया है, स्कूल मतलब फिक्स हो गया, एडमिशन भी हो गया है। यहाँ पर मैं बोलना चाहूँगी कि आरू और आरोही और सपना की सेफ्टी को लेकर हम और आप कितने पहले से ज़्यादा चिंतित थे। जब से सपना ने घर छोड़ा और सपना के कितने ज़्यादा दुश्मन हैं, मैं बोलूँ शुरू से बात करूँ तो राजीव भैया के जाने के बाद से ही दुश्मन है और राजीव भैया के जाने पर भी किसी दुश्मन का हाथ है। आप लोगों में से बहुत कौन-कौन इस बात से एग्री करता है कि राजवीर भैया इस दुनिया में नहीं है तो वो किसी की चाल थी, किसी की साजिश थी। कौन-कौन इस बात से एग्री करता है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, मैं तो मानती हूँ। तो वहाँ से कुछ चीज़ें हैं जो इस फैमिली के, चौधरी फैमिली के पीछे पड़ी हुई हैं, लगी हुई हैं, और उन्हीं कुछ लोगों का हाथ है सपना को घर से बेघर करने में। उन्हीं कुछ लोगों का हाथ है कि आज सपना को उसका हक ना मिला, उसके पति का हक ना मिला, उसकी जो बेटियां हैं उनको उनका हक नहीं मिला और सपना ने सब कुछ छोड़ भी दिया, क्योंकि उसके लिए अपनी बच्चियों से ज़्यादा और कुछ भी नहीं है और होना भी नहीं चाहिए।
ठीक है, एक औरत ना सब कुछ लड़ सकती है, सबसे जी, सबसे लड़ लेगी, सबसे झगड़ लेगी, सबसे जीत जाएगी, लेकिन वो ना एक माँ हार जाती है। पत्नी जीत सकती है, बेटी जीत सकती है, बहू जीत सकती है, कोई, लेकिन एक बहन जीत सकती है, लेकिन एक माँ हार जाती है अपने बच्चों के आगे, अपने बच्चों के लिए। ठीक है, और जब बच्चों पे बात आ जाए ना तो फिर माँ दुनिया जीत सकती है। तो सेम सपना की परिस्थिति है और आज वो अपने बेटियों के लिए सब कुछ हार कर भी, मर मर कर भी जिंदा है, अपनी बेटियों के लिए डट कर खड़ी है और मेहनत कर रही है। तो क्या सपना सेफ़ है इस अनजान शहर, अपना घर परिवार से छोड़कर? देखिए, पति के बिना एक औरत कहीं भी सेफ़ नहीं है, कहीं भी सेफ़ नहीं है। सपना को भी कितना ज़्यादा लांछन लगाने की कोशिश की, कितना उसको बदनाम करने की कोशिश की, आप सबको पता होगा। भाई बहन का रिश्ता तक नहीं छोड़ा लोगों ने, सबको पता होगा। सपना की भी सेफ्टी की बहुत ज़्यादा टेंशन होती है सब लोगों को, लेकिन सपना के पास शिवी है तो इतना थोड़ा सा कम वो रहता है, लेकिन फिर भी लोग बहुत ज़्यादा सपना की सेफ्टी को लेके, सपना के जो सब्सक्राइबर हैं, चाहने वाले हैं, बहुत ज़्यादा चिंतित हैं। सपना को बार बार अलर्ट करते हैं मैसेज में, सपना ये मत करो, वो मत करो, ये चीज़ मत दिखाओ, वो चीज़ मत दिखाओ। इवन लोगों ने जब आरू के एडमिशन की बात हो रही थी, गौर फरमाइएगा, जब आरू के एडमिशन की बात हो रही थी ना, तो लोगों ने वो चीज़ भी सपना को पहले से ही बोलना शुरू कर दिया था, सपना आरू का एडमिशन कहाँ हो रहा है, आरू का स्कूल क्या है, मतलब कोई भी बच्चों से जुड़ी जानकारी तो मत देना। लोगों ने यहाँ तक बोला था कि तुम जिस सोसाइटी में रह रही हो उस सोसाइटी की आसपास की जगह भी मत दिखाओ, सिर्फ अपना अंदर का दिखाओ कि हाँ मैं इस घर में रह रही हूँ, बाहर की चीज़ों को सोशल मीडिया पे मत लेकर आओ कि मैं इस सोसाइटी में रह रही हूँ, इस स्कूल में मेरी बेटी पढ़ रही है, या ये सारी चीज़ें सपना इतनी बड़ी लापरवाही कैसे कर सकती है। लोग इस चीज़ पर भर भर के गुस्सा कर रहे हैं, नाराज़गी कर रहे हैं कि बहुत पहले से सपना को ये चीज़ें बताई जा रही थी, शायद सपना ने गौर नहीं किया होगा कि मत ये सारी चीज़ें, हर चीज़ सिर्फ व्यूज और कंटेंट के लिए नहीं होता। लोगों का कहना है, आप जाके कमेंट्स देख लीजिएगा कि व्यूज के लिए स्कूल दिखाना ये सब करना ज़रूरी था क्या? बच्चों की सप-, सपना ने जानबूझ के तो नहीं किया होगा, शायद उसने इतना सोचा नहीं होगा, लेकिन फिर भी जिस तरह से सपना के दुश्मन हैं, जिस तरह से सपना को बर्बाद कर रहे हैं, जिस तरह सपना ने खुद बताया है कि उसे घर से बेघर करने में कुछ लोगों का ही हाथ है, क्या ए, और सब सारा मेन मेन जड़ क्या है? प्रॉपर्टी। मेन जो चीज़ है प्रॉपर्टी का खेल है। और प्रॉपर्टी कभी किसी की सगी नहीं हुई, अपने अपने ही अपनों के सगे नहीं हुए प्रॉपर्टी में, तो कोई क्या सगा हो जाएगा। और उस प्रॉपर्टी के जो बीच आती हैं वो सपना की बेटियां हैं, तो लो, लोग किस हद तक जा सकते हैं सोच के देखिए। शायद प्रॉपर्टी के चलते ही राजवीर भैया को हटाया गया और आज प्रॉपर्टी के चलते ही मतलब कह लोगों का कहना है, और स्पेशली मैं भी बोलूँगी कि सपना को बच्चों की सेफ्टी, बच्चों की प्राइवेसी जो चीज़ें हैं वो सोशल मीडिया से दूर रखनी चाहिए। सपना ने स्कूल दिखाया, स्कूल में जो भी कैमरा था वो सारी चीज़, लेकिन वो सब सारी चीज़ें सोशल मीडिया पर नहीं लानी चाहिए। हालांकि नाम उज उजागर नहीं हुआ कि नाम नहीं दिखाया गया स्कूल का नाम क्या था, लेकिन फिर भी जिन लोगों की घटिया मानसिकता होती है, घटिया सोच होती है, जिनका कुछ गलत करने का इरादा, वो सारी चीज़ें निकाल लेते हैं। फिर भी हाँ, आप लोगों ने, हम लोगों ने स्कूल तो देखा ही, उसके ज़रिए भी नाम निकल सकता है। ठीक, तो मेरे ख्याल से सपना को ये सारी चीज़ें सोशल मीडिया से अलग रखनी चाहिए। सपना को बोल देना चाहिए था कि हाँ एडमिशन हो गया, ये वो वो, लेकिन सपना को पर्सनली वो स्कूल नहीं दिखाना चाहिए था जहाँ उसकी बेटी पढ़ रही है, आरू। और इस पर लोग बहुत ज़्यादा गुस्सा कर रहे हैं। लोगों का कहना है कि अगर फिर हम कुछ बोलते हैं तो फिर सपना रोने लग जाती है कि मैं ऐसे बोला वैसे बोला। हालांकि सपना की सबसे बड़ी कमजोरी है नेगेटिव कमेंट्स। सपना उस कमेंट्स को देख के बहुत ज़्यादा डिमोटिवेट हो जाती है, बहुत ज़्यादा टूट जाती है, दिल पे ले लेती है। ठीक, तो बहुत लोगों ने प्यार से सपना को ये सारी चीज़ें समझाने की कोशिश की है, वो इसलिए क्योंकि वो सपना को चाहते हैं, सपना की सेफ्टी चाहते हैं, सपना के बच्चों की सेफ्टी चाहते हैं। आपको क्या लगता है कि सपना को आरू का स्कूल दिखाना चाहिए था, बताना चाहिए था कि आ, आरू के स्कूल में एडमिशन है, ये सारी चीज़ें? मेरे ख्याल से सपना को अपनी सोसाइटी के, वो किस सोसाइटी में रह रही है, किस जगह पे रह रही है, और बच्चों का स्कूल, ये सारी चीज़ें सॉरी सोशल मीडिया से थोड़ा अलग रखनी चाहिए ये सारी चीज़ें को, क्योंकि सपना के दुश्मन बहुत ज़्यादा हैं, बहुत ज़्यादा। और इतना सफाई से, इतना राज से राज से काम करते हैं कि आज तक राजवीर भैया के भी क्या बोलूँ यार, वो तो एक ना राज ही रह गया। अभी तक अंदर आता है कि क्या हुआ होगा, क्या था, कौन था यार। उस चीज़ पे मैं बहुत बार बात कर चुकी हूँ, फिर से नहीं कहना चाहती। मैं तो यही बोलूँगी वो साजिश थी और अभी भी सपना को बहुत ही समझदारी से, बहुत ही सेफ्टी से काम लेना चाहिए, क्योंकि सपना के दुश्मन बहुत हैं। इस पर आप लोग क्या कहेंगे, कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। और चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलती हैं ऐसी किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।